दोस्तों आप लोग ने तो ramayan और महाभारत जैसे कई सीरियल देखे हैं, लेकिन आज ramayan के एक ऐसे पल के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं जिसे सुनकर आप भी रो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना कि वो था kumbhkaran का पल, यानी kumbhkaran ने अपने दोनों भाइयों को किस तरह समझाया था और राम के साथ रहने वाले vibhishan को अधर्मी कैसे बताया था, इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। यानी कि ramayan के हर एपिसोड में कुछ ना कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है जो इस कथा के असली भाव को और हर किरदार के रूप में लोगों के सामने रख रहा है। श्री राम और ravan के बीच हुए इस युद्ध को पूरी दुनिया में अच्छाई और बुराई के बीच का युद्ध माना जाता है। दोस्तों ये तो आप सभी जानते हैं, लेकिन ramayan के हालिया एपिसोड में लंकापति ravan के छोटे भाई kumbhkaran ने अपने दोनों भाइयों को धर्म और कर्म का जो पाठ पढ़ाया है ना, उसकी जमकर तारीफ हो रही है। kumbhkaran की ये बात लोगों को इतनी पसंद आई है कि जब एपिसोड में श्री राम द्वारा उसका वध दिखाया गया तो कई लोग भावुक भी हो गए थे। 13 अप्रैल के रात 9 बजे के एपिसोड में ravan के छोटे भाई kumbhkaran के नींद से उठने और युद्ध में लड़ने से लेकर उसके वध तक की कथा दिखाई गई है। कई प्रयत्नों के बाद भी नींद से उठने वाले kumbhkaran ने अपने दोनों भाइयों को जो समझाया वह अपने आप में सरगर्भित ज्ञान है। kumbhkaran ने ravan से कहा है कि तीनों लोकों का विजेता ravan, जिसके आगे शस्त्रहीन, श्रीहीन और मानहीन होकर रह गया है, उस पर भी आपने इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि वास्तव में श्री राम कौन है। आंखें बंद होने से सूर्य का प्रकाश लोप नहीं हो जाता। जो तीनों लोकों का स्वामी है स्वयं श्रीमान, उन्हें श्री राम ही कहना पड़ेगा। भैया शायद आप भूल गए हैं कि इक्ष्वाकु वंश के राजा ने आपको श्राप दिया था, श्रीमान नारायण हमारे कुल में अवतार लेंगे, जो वह उसी नर के रूप में आपका विनाश करेंगे। kumbhkaran ने ravan को नारायण की यह बात भी बताई और दिलासा दिलाई कि जब उन्होंने बताया था कि विष्णु ने उसका नाश करने के लिए राजा दशरथ के यहाँ जन्म लिया है। kumbhkaran ने ravan को सीता के हरण जैसा अधर्म का काम भी करने तक की बात सुनाई है, लेकिन अपने भाई को सारी परिस्थिति से अवगत कराने के बाद भी और श्री राम की सच्चाई जानने के बाद भी kumbhkaran ने अपने भाई का साथ नहीं छोड़ा। उसके बाद vibhishan ने भी समझाया धर्म का ज्ञान, लेकिन उसके बाद क्या हुआ दोस्तों सुनिए। kumbhkaran ने vibhishan को भी साक्षात्कार कराया कि उसने कैसे धर्म के विरुद्ध काम किया है। kumbhkaran ने कहा कि क्या धर्म है और क्या अधर्म है, इसकी व्याख्या देश और काल के अनुसार सबकी अलग अलग होती है। इस पर vibhishan ने कहा नहीं, सत्य एक ही है, वह हर स्थान काल में एक ही होता है, इसलिए उसकी व्याख्या भी एक है। इस पर kumbhkaran ने कहा तुम अच्छी तरह जानते हो, जीवन में कई बार वह समय आता है जिसे धर्म संकट कहते हैं, जब यह निर्णय करना कठिन हो जाता है कि उस समय प्राणी का क्या धर्म है। ऐसे ही अवसर पर हर प्राणी अपने अपने संस्कार के अनुसार अपने धर्म का निश्चय करता है। जैसे तुमने अपने भाई, अपने कुल और देश को त्यागना ही अपना धर्म समझा, और मैंने अपने भाई, अपने कुल और अपने देश के लिए अपने प्राण न्यौछावर करना अपना धर्म समझा है। kumbhkaran आगे कहता है, vibhishan, यदि शरीर में कोई रोग, कोई दोष भी आ जाए तो कोई अपनी भुजाएं शरीर का त्याग नहीं कर देती। भाई भुजा होता है, तुझे भैया से अलग होकर उसकी एक भुजा काट दी है। यदि उसकी पराजय हुई तो उसकी पराजय का कारण तू होगा, तू। kumbhkaran ने कहा, हाँ, मैं उनसे ravan से सहमत नहीं हूँ। अरे vibhishan, जिसे तू धर्म कहता है उससे बड़ा अधर्म कुछ नहीं हो सकता। आने वाली पीढ़ी तुझे कितना धर्म, धर्मात्मा या राम भक्त क्यों न माने, लेकिन अपने कुल, अपने देश, अपने घर से विश्वासघात करने के लिए कभी सम्मान की दृष्टि से नहीं देखा जाएगा। अरे जिनसे मित्रता की है उनके आचरण से कुछ शिक्षा ली होती। भाई के लिए भरत का त्याग देखा होगा, भाई के लिए लक्ष्मण की सेवा और समर्पण से शिक्षा देखा होगा, लेकिन तू अपने चरित्र पर ऐसा कलंक न लगाता vibhishan. इस पर vibhishan ने कहा, भरत और लक्ष्मण के पद चिन्हों पर चलने के लिए श्री राम जैसा भाई भी होना चाहिए, उसका क्या? इस पर kumbhkaran ने कहा, अरे अच्छे के साथ तो अच्छे भी रहते हैं, फिर भाई और भाई का रिश्ता क्या? इस युद्ध में क्या भैया अकेले ही मर जाएंगे? इस युद्ध में मरने वाला कोई और भाई नहीं होगा उसके साथ। अरे दृश्य तो वह होगा जहां ravan का मृत शरीर होगा और उसके चारों ओर उसके भाई और उसके पुत्र मृत शरीर उसकी शोभा बढ़ाते रहेंगे, जिसे देखकर देवता भी नतमस्तक हो जाएंगे और सिर झुका लेंगे। ऐसा होना चाहिए भाई और भाई का रिश्ता। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या kumbhkaran ने सच कहा था vibhishan को कि vibhishan ने अपना सच मानकर अपना धर्म निभाया था? आप हमें कमेंट में बताएं और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, यदि आपको थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक सब्सक्राइब और एक लाइक जरूर करें। चलिए मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।